श्री कृष्ण गौशाला का होगा जीर्णोद्धार, कमांडेंट प्रवीण शर्मा ने किया निरीक्षण। दशकों से बदहाल चल रहे मोकामा की श्री कृष्ण गौशाला का होगा जीर्णोद्धार। आज सीआरपीएफ ग्रुप सेंटर मोकामा घाट के कमांडेंट प्रवीण कुमार, अनुराग भारत, शिवशंकर के साथ श्री कृष्ण गौशाला समिति के चंदन कुमार कन्हैया के साथ दर्जन भर स्थानीय ग्रामीणों ने गौशाला का निरीक्षण किया। गायों के संरक्षण के लिए वर्ष 1913 में मोकामा में बनी श्री कृष्ण गौशाला कभी मोकामा का गौरव हुआ करती थी, अब सिर्फ नाम की गौशाला रह गई है। स्थानीय ग्रामीणों और प्रशासन की अनदेखी और रख रखाव के अभाव में गौशाला भवन खंडर में तब्दील हो गया। पूरा गौशाला परिसर खंडर बन चुका है। भवन पूरी तरह जर्जर हो चुका है। दीवालों पर बड़े बड़े पीपल और बरगद के पेड़ उगाए हैं। वर्ष उन्नीस तक मोकामा का यह गौशाला मोकामा का एक मुख्य व्यापारिक केंद्र था। सैकड़ों दुधारू गायें रोजाना हजारों लीटर दूध देती थी। सुबह शाम दूध लेने वाले ग्राहकों की भीड़ लगी रहती थी। गोपाला अष्टमी को गौशाला प्रांगण में विशाल मेला लगता था। दूर दूर से लोग मेला देखने आते थे। मेले से होने वाली आमदनी का बड़ा हिस्सा गौशाला के विकास में लगता था। मोकामा में जब अपराध चरम पर था तो उसका प्रभाव श्री कृष्ण गौशाला पर भी पड़ा। कुछ अपराधियों ने गौशाला के डॉक्टर की हत्या कर दी। इस हत्या के बाद ही गौशाला पूर्णतः बंद हो गया। कुछ सालों में जब प्रशासन व्यवस्था दुरुस्त हुई तो गौशाला को लेकर स्थानीय लोगों ने प्रयास किया। जनप्रतिनिधियों की उदासीनता की वजह से यह गौशाला अब पूरी तरह से खंडर में तब्दील हो गया है। कमांडेंट प्रवीण कुमार ने बताया कि श्री कृष्ण गौशाला के जीर्णोद्धार के लिए हम लोग पूरा प्रयास करेंगे। गौशाला परिसर में उगाए जंगली झाड़ और पेड़ पौधों को जल्द ही साफ किया जाएगा। गौशाला के चार दीवारी और भवन के निर्माण के लिए प्रशासन से मदद ली जाएगी। गौशाला परिसर को अतिक्रमण मुक्त करवाने के लिए हर संभव कोशिश की जाएगी। श्री कृष्ण गौशाला के सदस्य चंदन कुमार ने बताया कि गौशाला परिसर को जल्द से जल्द जीर्णोद्धार करवाना हम लोगों का मुख्य लक्ष्य है। मोकामा को पशुपालन और चारा उत्पादन में तकनीकी हब बनाया जाएगा। गौशाला को प्रशिक्षण एवं प्रत्यक्षण केंद्र बनाकर आसपास के पशुपालकों को इससे जोड़ा जाएगा, जिससे पशुपालकों को जानकारी के अभाव में कुपोषण के शिकार न हो। साथ ही उनकी आमदनी बढ़ाने की कोशिश की जाएगी, जिससे सभी प्रखंडों एवं आसपास के जिलों के पशुपालकों को आत्मनिर्भर बनाने में सहयोग मिलेगा।